हेलो हुआ हम चोकलेत8 देखे हो जोड़ें के लिए हमैं लोगों का यह भार फिर से स्वागत है है तरहिसे दी आज हम बनाने जा रहे है छोकलेट है चमच भावडरियम Nord लिया जो और संद्रप चमच बगिलSoda ये फफरप समच नहीं दूपावडरों जो इसमें दाल कि पावडर लिया बें इसके बगिशे हैं बभावडर नाम के पावड़म बहुं पावडरियम सेरे करते हुए इसको पिल्गूल अच्छी तरीके से मिला लेंगे देक्या पेंस मैंने इनको अच्छे में डालते हैं और यह मैंने वैनिला एसेंस लिया है तो इसकी 1-4 चमच मैं इसके अंदर डाल देती हूं और अब हम इनको अच्छे से इनको भी मिक्स कर लेते हैं आप्अऐ चूह और रोच हमार्मियाद लेगिया है खुष मादम थ्रेश भी आतंड है और दूद हम घुले तो मैं यहास आप्एं कि उख्ष तुब करत को दिलिए और आपिजिआ इसको जाता है और इसको गोल खुर से भी और एक smooth खुल कर दों को मिनाते हैं तो इसमें लंस नहीं रहे ही हैं भी तो मैं इसको मिला ल्यटी हूं और को इसके अंदर shift कर देती हूं यह फ्रेंट्स मैंने गोल को इस container में shift कर दिया है अभी मैं इसमें biscuits के साथ बनाऊंगी तो मैं यह वाले biscuit मैंने ले लिए हैं और मैं इनको इनको थोड़ा-थोड़ा करके और मैं जाल देती हूं थोड़ा चोटा-चोटा wal और मिक्स कर देती हूं तो दिरे धिरें अपने के त मैंने तो मैं एक चमाचिस की नुटेला की इसके अंदर डाल देती हूं इधर की फ्रेंट्स मैंने सारे चीजों को अच्छी तरे से इसमें मिक्स कर दिया है मैंने इस साइट में गैस पे कड़ाई रखी है जिसमें मैंने नमक डाला है और उसके उपर स्टेंड रखा है यह नमक यह पहले भी यूज किया हूँ तो यह अच्य-से गरण हो गया है मैंने इसको गरम कर लिया है अब जो हमने ये hoffe लिए ये मैं इसके अंदर डाल दैती हूँ, और इसको मैं ढक के और जब तक ये केक तयारब नहीं होग सबस्क्रापमों अपर ऐसे इस प्रापमन नीज़ ही ये इसको मैं छेख कर लेते हैं मैंने तुब टैप से अंदर ये देतामर इस सबस्क्राब केक जो कंटेनर में निकाल लिया, और इसके उपर मैंने यह नूचलेला के कोटिंग किया हमारा केक है वह चौकलेट केक है तो इसलिए मैंने नूचलेला से इसके उपर कोटिंग कर दिये और अभी हमने जो पावडर सुगर लिया था वह मैंने दिया केटोरी और छल्ली में डालके इसके उपर हम हलका हलका सा बुर्ट देंगे इससे हमारा इसका उपर का जो विजाईनिंग हो बहुत अच्छी हो जाएगे थोड़ा थोड़ा करके हम हलका हलका सा कि लिए देखे फ्रेंट्स मैंने हमने इसके उपर इसके अपर यह जो हमने पावडर सुगर लिया था उससे हमने रिखना इसके ओपर कोटिंग कर दी है अभी हमें इसके थोड़ा सा चोकलेट सिर्ख लेंगे और वो इसके ओपर डाल देंगे हलका है यह देखिए और यह हमारा जो केक है वो बनके तियार हो गया आप लोगों को मैं यह काट के दिखाती हूँ एक पीस और इसको मैं काट लेती हूँ मं सब्सक्राइब करना जो बनने तियार है और यह बहुत ही अच्छे से पकी है इस देखिए मैं आपको दिखाऊँ वीये डिकि बिल्कुल जी से पकी है यह केक तो प्रेंच आप भी यह यह केक बनाईए यह खाए जोँए विदावल के आपने कमेंटस मेरे साथ शेर कीज और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना गुलें तो अन्देवाद फिर मेते नेक्स होगे